जहन इस वीडियो में बात करेंगे बेटियों को संपत्ती में बरावर अधिकार क्यों नहीं मिलता जब कि कानून जो है वो इसपस्ट प्रापधान कर रहा है कि बेटियों को संपत्ती में बरावर अधिकार मिलेगा लेकिन फिर भी बेटियों को संपत्ती में बरावर अधिक सबसे पहले हम बात करेंगे उस कानून के बार में जो कहता है कि बेटियों को संपत्ती में अधिकार मिलेगा सबसे पहले हम उठाएंगे हिंदू उत्तरा अधिकार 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 होता है उसी तरीके से पुत्री को भी पिता की संपत्ती में बरावर रूप से उसमें अधिकार होगा बहुत ही अच्छा कानून था लेकिन ऐसा एक्चल है नहीं ऐसा जो है बिलकुल भी नहीं है कि बेटियों को संपत्ती में अधिकार मिल ही जाए अब मैं आपको ये भी बिता दू ये कानून कहां लागू होगा हिंदू उत्त्रा अधिकार संसोदन अधरियम 2005 जो है वो इसपस्ट प्रावधन किया गया कि उत्त्रा अधिकार के संबंद में पुत्र एवं पुत्रियों के बीच जो विवेद थे यानि कि पुत्री को नह उसना से खतम हो गया उसने तो कह दिया वही सबको अधिकार मिलेगा यहां तक कि करंशी भूम में भी अधिकार मिलेगा और उसने ये भी कह दिया अगर राजस्तरी नियम जो कानून थे जो विवेधुत्पन कर रहे थे उन्हें भी समाप्त कर दिया जाए ठीक है अब त्रीबात क्लीर हो गई अब उसके बाद आती है राजस्त सहता यानि की राजस्तरी नियम ठीक है देखिए यदि माल लीजिए उत्तर प्रदेस में किसी की खेती की जमीन है मद्द प्रदेस में खेती की जमीन है बिहार में खेती की जमीन है तो उस पर राजस जो सहताएं हैं राजस्तरी नियम उस पर लागू होतें करसी की जमीन पर ठीक है अब जैसे माल लीजे आपका कोई मकान है पिलोट है तो उस पर राजिस्तरी नियम लागू नहीं होगे वो जो है हिंदू उत्रा अधिकार की तरह ही उसमें बठवारा होगा जैसे माल ले इजे मैं उधारण के तरफे देढ़ूं जैसे माल लीजिये आपका कोई मकान है ठीक है तो उस पर हिंदू, उत्तरा अधिकार अधनियम ही लागू होगा और पुत्र एवं पुत्रियों को समान अधिकार मिलेगा चैविवाय तो चैविवाय तो सबको बरावा ठीक है लेकिन अगर बात करें उत्तर प्रदेश से आप हैं और आपके पिता की खेती की जमीन है क्रसी की जमीन है तो यहाँ पे आपको क्रसी की जमीन में अधिकार बेटियों को नहीं मिलेगा अब आप ये भी जान लीजे कब नहीं मिलेगा देखिए उत्तर प्रदेश विद्वा, पुत्र और अविवाहिद पुत्री रहे इसमें अविवाहिद पुत्री लगा दिया है जैसे मालीजी आपकी, मालीजी जिए भले ही आप बिहार से हैं, ठीक है तो उस पर राजिस्तरी नियम लागू होँगे जो खेती की जमीने आपके पिता जी की उस पर राजिस्तरी नियम लागू होंगी ठीक है तो उसमें पहले देखा जाएगा उसकी राजस सहता में वही राजस सहता क्या कह रही है उसमें पुत्री को अधिकार मिलेगा दिया गया है के नहीं दिया गया है ठीक है अब जैसे मैं भीवाहिट पुत्र्य थी टिक है अगर मनली जी विवाहित पुत्री है उसकी साधी हो चुकिए तो उसे जो है खुरसी जमीन में अधिकार नहीं मिलेगा यह राजसायता कह रही है हां माली जी विदवा भी नहीं है कोई अवीवाहित और वह एक्स्पायर हो गया तो क्रसी की जमीन खेती की जमीन जो है वह ऐसा नहीं कि विदवाहित पुत्री को मिल जाए ठीक है खेती की जमीन जो है वो सबसे पहले विद्वा को मिलेगी फस्त विद्वा को मिलेगी साथ में उसके पुत्र को मिलेगी और साथ में विवाहित पुत्री है तो उसके भी नाम में आएगी लेकिन कोई विवाहित पुत्री है तो वो छूट जाएगी और विवाहित पुत्री चाह कर भी ऐसी ठीक है घर जो बना हुआ है उस पर राजस व सहता भी लागू नहीं होती है उस पर लागू होगा हिंदू उत्रादिकार अधनियम तो हिंदू उत्रादिकार अधनियम दोजार पांच के अनसार पुत्र और एक पुत्री को समान अधिकार दिये गए हैं ठीक है चाए उसका व ववाहिद पुत्री को भी मलेगा और उसकी ववाहिद पुत्री को मिलेगा लेकिन राजिस्तरी नियम जो है करसी भूम पर लागू होते हैं और उनके अंशार देखना पड़ेगा कि करसी भूम के संबंद में क्या बोल रहे हैं मैं आपको एक चीज और किलिएर कर दू है कि ये जो है 2005 पे अच्छा सनसोधन होगा लेकिन उसके बाद भी लड़कियों के साथ पुत्रियों के साथ वो भीदवाओ हो रहा है भीदवाओ इस तरीके से हो रहा है कि माल लीजिये किसी के पिता है उनके पास खेती है अगर किसी पुत्री का विवा हो गया तो उन्हें खेती नहीं मिलीगी क्या विवा करना कोई गलत काम है कि विवा करने के कारण आप उसका हिस्सा खतम किये दे रहे हैं तो ये जो है ये एक कुरीत है और इसे अभी भी खतम नहीं किया जा सकता ना खतम किया गया है ठीक है तो इस वीडियो से आप समझ सकती है कि जो है पुत्रियों को अधिकार कव मिलेगा और कव नहीं मिलेगा मैं एक चीज इसमें और स्पष्ट कर दूँ अगर माल लीजिये कोई महला है और वो महला एकस्पायर हो जाती है उसकी मृत्य हो जाती है तो उसकी संपत्ती किस-किस को बटेगी यदि कोई महला है वो मृत्य हो गई है उसकी संपत्ती जो है वो उसके पुत्र को और उसकी अविवाहित पुत्री को मिलेगी विवाहित पुत्री को भी नहीं मिलेगी और उसके पती को भी नहीं संपत्री जाएगी महला के बच्चों को ही संपत्री ट्रांसफर होगी ना के उसके पती को हाँ आप माल लीजिए उसकी कोई पुत्र नहीं है कोई विवाहित पुत्री नहीं विवाहित पुत्री है तो उसकी संपत्ती विवाहित पुत्री को ट्रांसफर हो जाएगी तो यदि माल लीजिए आपका इस टॉपिक से संबंदित कोई भी कन्फ्यूजन है आप कोई भी सला लेना चाहते हैं इस टॉपिक से संबंदित तो आप ले सकते हैं कॉंटेक्ट नम्बर हमारा जो है वीडियो की डिस्क्रिप्सिन ने दिया गया है और आप हमें टुटर पर भी अवस से फॉलो करें हमारे टुटर एकाउंट की लिंक जो है वीडियो की डिस्क्रिप्सिन में दी गई है आप वहां मुझे अवस स्पॉलो करें और इदमान लिजे आप नेक्स्ट किसी भी संबंद में किसी भी टॉपिक पर वीडियो अगर चाहते हैं तो आप बता सकते हैं तो उस टॉपिक पर हर संबब प्यास किया जाएगा कि यह वीडियो जो है वो इस टॉपिक पर बनाया जाए धन्यवाद